समाचारपत्र आज के युग में समाचारपत्र मनुष्य की दिन्चर्या का अवश्यक तक अंग बन गया है। प्रातकाल से ही मनुष्य को इसका इंतजार रहता है। समाच की उनती में इसका एहम योगदान रहा है। हमारे आसपास वादेश की देशों की घटनाओं की जानकारी समाचारपत्र से ही प्राप्त होती है। समाचारपत्र का प्रकाशन कलकत्ता से प्रारम हुआ। पूर्व में समाचारपत्र का उप्योग सैनिकोद द्वारा सूचना देने के लिए किया जाता है। हमें हर तरह की जानकारी इससे ही मिलती है शिक्षाख MKHEAL-MAN NEWMAN-com g orphan साहितिए अर आधी की परमुंक्त кवर्य दैनिक समाचारप्रकूशूंust में प्रकाशित होती है, हर देश में भिणनल भिणनज भाषाओं में इसका प्रकाशन होता है, दैनिक समचार पत्र के अलावा मस्तिष्क, मासिक, पाक्षिक वा सब्ताहिक पत्र पतिकाओं का प्रकाशन होता है हमें समचार पत्र से घर बैटे देश-विदेश की गतिविधी का पता चल जाता है समाचार के लेक खबरें समाज की उनती में इनका विशिष्ट योगदान रहा है इसका शेत्र काफी बढ़ गया है समाचार पत्र संचार के वशाधनों में महतापूर्स स्थान रखते हैं समाचार पत्र हमें देश विदेश से परिचे कराता है समचार पत्र के अलावा हमें टीवी, इंटरनेट पर भी खबरों की सुविधा मिल जाती है यह न्याय के खिलाफ हमेशा तपर रहता है पहले इतने साधन नहीं थे लेकिन अब समचार पत्र के कारण हमें नई-नई ज्यान की बाते भी मिलती है अभी मिलती है